Very very good evening to all of you. तो अभी तक हम एप्लीकेशन ऑफ मैट्रिक्स पे कुछ क्वेश्चंस की प्रैक्टिस हम ऑलरेडी कर चुके हैं। तो कुछ एग्जाम्पल में आप क्वेश्चन देखेंगे जो कि लास्ट क्लास में हमने इस क्वेश्चन को कंप्लीट किया था, इस एग्जाम्पल को। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, पहले आप एक ट्राई अपना दीजिए। क्वेश्चन है, manufacturer produce three products X, Y and Z which he sales in three market, market 1, market 2 and market 3. Monthly sales and, and sale price are given as follows. तो यहाँ पर आप देखेंगे कुछ आपको यहाँ पर गिवन है कि आपके पास में तीन प्रोडक्ट है, मैट्रिक्स ऑलरेडी बना हुआ है आपके पास में एक्स, वाई एंड जेड। अब manufacturer produce the three products, three products हैं एक्स, वाई एंड जेड, और इसको तीन different market, market 1, market 2 and market 3। तो तीन प्रोडक्ट है और ये तीन मार्केट है। फॉर एग्जांपल मार्केट 1 में वाई प्रोडक्ट कितना है, आइटम सोल्ड मतलब नंबर ऑफ क्वांटिटीज है, जेड में कितना सोल्ड हुआ, या फिर आपके पास में थर्ड मार्केट में प्रोडक्ट वाई कितना सेल हुआ, ये मैट्रिक्स है। और आपके पास में सेल प्राइस, प्राइस मतलब क्या होता है, एक यूनिट की वैल्यू होती है। प्राइस क्या होता है, एक यूनिट की कीमत क्या है, उसे प्राइस कहते हैं। तो यहाँ पर आपके पास में यही इन तीन मार्केट में इन तीनों प्रोडक्ट के प्राइसेस क्या है वो आपको यहाँ पर गिवन है। तो if the cost per unit for their product X, Y and Z are 1.8 rupees, 2.5 rupees and 3.4 rupees respectively, find by the matrix algebra his total profit. Clear है? 2006 क्वेश्चन है, आया हुआ है du के अंदर, bcom ऑनर्स के अंदर। आप एक अपना ट्राई दीजिए यहाँ पर। हाँ जी, सबसे पहले आप देखिएगा सवाल आपसे पूछ क्या रहा है। क्वेश्चन में आपसे ये क्लियरली मेंशन है कि तीन प्रोडक्ट है एक्स, वाई एंड जेड। अब जब तीन प्रोडक्ट है तो तीनों का अपना कॉस्ट प्राइस भी होगा और इसकी अपनी एक सेलिंग प्राइस भी होगी। बात करते हैं कॉस्ट प्राइस की, तो वो आपको क्लियरली गिवन है कि एक्स प्रोडक्ट का पर यूनिट का कॉस्ट क्या है, वाई प्रोडक्ट का पर यूनिट का कॉस्ट क्या है और जेड प्रोडक्ट का पर यूनिट का कॉस्ट क्या है। ये आपका एक्स, वाई और जेड, ये तीनों प्रोडक्ट जो हैं इसका पर यूनिट का कॉस्ट क्या है, ये गिवन है। अब बात करते हैं सेलिंग प्राइस की। तो बच्चे same product different different market में डिफरेंट डिफरेंट प्राइस पर सेल होता है। तो वही एक्स वाई जेड प्रोडक्ट जो है ये आपके पास है मार्केट 1 पे इस रेट पर सेल हो रहा है। अगर मैं मार्केट 2 पे आता हूँ तो same X Y Z product इस रेट पे सेल हो रहा है और मार्केट 3 पे आता हूँ इस रेट पर आपका सेल हो रहा है। तो मार्केट के हिसाब से तीनों प्रोडक्ट की सेलिंग प्राइस डिफरेंट हो रही है, बट कॉस्ट प्राइस क्या है तीनों प्रोडक्ट की तो सेम ही रहेगी, वो अलग अलग लिखने की जरूरत नहीं है। और यहाँ पर साथ में एक चीज और क्लियर है कि ये तीनों प्रोडक्ट के कितने कितने आइटम सेल हो रहे हैं ईच मार्केट में। तो यहाँ पर सबसे पहले मैं यहाँ पर देखता हूँ मैं market marginal profit. Marginal profit मतलब क्या हुआ, एक यूनिट पे कितना प्रॉफिट हो रहा है। अगर मैं बात करता हूँ मार्जिनल प्रॉफिट, मार्जिनल प्रॉफिट, तो marginal profit in market first, first market कितना होगा, आप खुद सोचिए कि मार्जिनल प्रॉफिट फर्स्ट मार्केट में कितना होगा। तो फर्स्ट मार्केट की अगर मैं बात करूँ एक्स वाई जेड की, अगर मैं एक्स वाई जेड की क्वांटिटी की बात कर लेता हूँ, मार्जिनल प्रॉफिट है तो चलिए मार्जिनल प्रॉफिट निकालते हैं हम। तो क्या होगा एक्स वाई जेड की, एक्स वाई एंड जेड, इसका सेलिंग प्राइस क्या है एक्स वाई जेड का, एक्स वाई जेड का सेलिंग प्राइस है मार्केट वन में टू थ्री फोर, क्लियर है। ये क्या है, ये सेलिंग प्राइस है। और कॉस्ट प्राइस क्या है इस, इसी मार्केट का, एक्स वाई जेड का कॉस्ट प्राइस क्या है one point eight zero, one point eight zero, two point five zero, two point five zero और three point four zero, three point four zero. ये क्या है आपके पास में, ये एक्स वाई और जेड मार्केट की ये क्या है, कॉस्ट प्राइस है। तो ये यही सॉरी एक्स वाई जेड तीन प्रोडक्ट का कॉस्ट प्राइस है और ये तीन प्रोडक्ट का क्या है, ये सेलिंग प्राइस है। और मैं मार्केट फर्स्ट की ही बात कर रहा हूँ, ध्यान रखिएगा। तो फर्स्ट मार्केट में इन तीनों प्रोडक्ट का सेलिंग प्राइस, इन तीनों प्रोडक्ट का मार्केट वन में ही कॉस्ट क्या है, ये रहा। तो selling price minus cost price कर दूंगा तो क्या आएगा इससे, selling price minus cost price कर दूंगा तो मार्जिनल प्रॉफिट, मतलब कि एक प्रोडक्ट आपका जहां दो रुपए में बन रहा है और एक रुपये अस्सी पैसा, सॉरी जहां दो रुपए में बेच रहे हैं और एक रुपये अस्सी पैसा में वो बन रहा है, तो उस पर प्रॉफिट कितना हो रहा है, तो उस पर प्रॉफिट हो रहा है यहाँ पर जीरो पॉइंट टू जीरो। ये एक प्रोडक्ट का प्रॉफिट है, एक, एक ईच प्रोडक्ट का प्रॉफिट है कि दो में बेचा और एक पॉइंट अस्सी में उसको बनाने में कॉस्ट आई। यहाँ पर आपके पास में पॉइंट फाइव जीरो इसके प्रॉफिट हुआ और यहाँ पर प्रॉफिट जो है जीरो पॉइंट सिक्स जीरो ये यहाँ पर प्रॉफिट हुआ। तो ये इसी को हम क्या बोलते हैं, मार्जिनल प्रॉफिट। क्लियर है जी। अब आप इस बात को भी जरा समझिएगा। हम्म, तो अब आपके पास में मार्जिनल प्रॉफिट है और आप इसकी क्वांटिटी की जरा बात कर लीजिए एक बार कि आप बताएं कि जरा एक्स वाई जेड मार्केट की इसकी क्वांटिटी क्या है। तो यहाँ पर आपको पता है कि यहाँ पर अगर तीन रो है तो उसको क्या कन्वर्ट कर दीजिए, तीन कॉलम में कन्वर्ट कर दीजिए, क्योंकि जो सॉरी जो तीन कॉलम है उसको तीन रो में कन्वर्ट कर देंगे। तो यहाँ पर आप जो है क्वांटिटी फर्स्ट मार्केट की मैं बात कर रहा हूँ, तो इसको मैं ऐसे लिख दूंगा फर्स्ट मार्केट की क्वांटिटी को, ये एक्स वाई जेड है ना, तो ये एक्स वाई जेड अब ऐसे आएगा। ये बात बताया था ना आपको मैंने, क्लियर है। जो चीज़ वर्टिकल है उसको रो में डाल देंगे। तो एक्स वाई जेड की क्वांटिटी क्या है, एक्स वाई जेड की क्वांटिटी यहाँ पर है एक हज़ार पंद्रह सौ, मार्केट वन की ही मैं बात कर रहा हूँ जी, आप बिल्कुल सही सुन रहे हैं। और जेड की, जेड की क्वांटिटी, जेड प्रोडक्ट की क्वांटिटी कितनी बेच रहे हैं मार्केट में, दिस वन। क्लियर है जी। ये क्वांटिटी है जो कि थ्री क्रॉस वन में बना है और ये मेरे पास में क्या बना है, ये मेरे पास में वन क्रॉस थ्री में बना है। क्या प्रॉफिट, दिस वन।
छोटा करता जा रहा हूँ बट कोई बात नहीं, मैं बाद में फिर इसको एक बार बड़ा करने की कोशिश भी करूँगा दोबारा। देखिएगा, तो मैं यहाँ पर टोटल प्रॉफिट निकाल रहा हूँ। Total profit in market first कैसे निकालेंगे भाई? इसके जो है क्वांटिटी क्या है, quantity X Y and Z की क्वांटिटी क्या है? क्वांटिटी इसकी है एक हज़ार यूनिट, पंद्रह सौ यूनिट और दो हज़ार यूनिट, ठीक है, क्वांटिटी। और यहाँ पर मैं बात कर रहा हूँ किस चीज़ की, यहाँ पर मैं बात कर रहा हूँ इसकी प्रॉफिट की। क्लियर है जी? किसकी? एक्स वाई और जेड की। क्या बात कर रहा हूँ मैं? प्रॉफिट की। तो प्रॉफिट के एक्स वाई जेड पे प्रॉफिट है zero point two zero, zero point five zero और ज़ीरो पॉइंट सिक्स ज़ीरो, ठीक है जी, क्लियर है। तो यहाँ पर अगर मैं इसको मल्टीप्लाई करता हूँ तो क्या रिजल्ट आएगा जरा देखते हैं। ये क्या किस ऑर्डर में बना? ये आपका थ्री और वन में बना और ये वन और थ्री में बना, तो सिमिलर है, मल्टीप्लाई हो सकता है। तो ये किसमें बनेगा? थ्री और थ्री में आपका बनेगा। मेरी बात समझे? क्लियर है? थ्री और थ्री में आपका बनेगा जाकर के। ये चीज़ें पहले क्लियर है या नहीं है बताइए जरा आप मुझे। मार्केट वन का प्रॉफिट, हाँ जी, डन, क्लियर है, क्लियर है जी। तो इसको आप मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका ये क्या रहने वाला है, इसको फर्स्ट आप इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो आपके पास एक बटा पाँच, ये आपका दो सौ, ठीक है जी, क्लियर है। फिर ये इससे मल्टीप्लाई होगा क्योंकि पहले कॉलम पूरे रो से मल्टीप्लाई करेगा, प्लस होगा आपका, सेकंड सेकंड से आपका होगा तो आधा साढ़े सात सौ और प्लस यहाँ पर आपके पास में क्या आएगा बारह सौ। तो क्या बना आपका प्रॉफिट? प्रॉफिट आपके पास में बारह और दो चौदह, चौदह और पाँच, तो चौदह और सात आपका इक्कीस सौ पचास का प्रॉफिट मार्केट वन। क्या इसी तरीके से आप मार्केट टू का प्रॉफिट ले सकते हो? बताओ, क्या मार्केट टू का प्रॉफिट ले सकते हैं? बिल्कुल। ऐसे ही मार्केट टू का प्रॉफिट कैसे आएगा? बस एक काम करना है क्या कि मार्केट टू की क्वांटिटी आप लीजिएगा और मार्केट टू का आप प्रॉफिट कैसे निकालेंगे? कॉस्ट प्राइस तो सेम रहेगा, सेलिंग प्राइस ये रहा। तो मार्केट टू का आप, मैं यहाँ पर हिंट दे देता हूँ आपको क्या करना है आपको मार्केट टू के लिए, कि आपको मार्केट टू का आपको प्रॉफिट किस तरीके से लेना है। ये तो इसका क्या है, प्राइस है, सेलिंग प्राइस। तो आप इसी तरीके से कर सकते हैं कि आपके पास पे सेलिंग प्राइस जो है आपके पास है मार्केट टू में कितना है, two point five zero, two point eight zero and three point seven zero. Selling price में से कॉस्ट प्राइस आप माइनस कर देंगे और कॉस्ट प्राइस आपका क्या रहने वाला है, zero point two zero, sorry cost price आपका है वन पॉइंट एट ज़ीरो, One point eight zero minus same रहेगा टू पॉइंट फाइव ज़ीरो और थ्री पॉइंट फोर ज़ीरो। ये आपका सेलिंग प्राइस है, ये आपका कॉस्ट प्राइस है, आप माइनस कर देंगे तो प्रॉफिट आ जाएगा आपका, ठीक है जी। और क्वांटिटी प्रॉफिट का आपके पास में कॉलम ये रहेगा और क्वांटिटी आप यहाँ पर ये ले सकते हैं। क्वांटिटी क्या रहेगा तीनों मार्केट का, एक आपके पास में एक्स है, एक वाई है और एक आपके पास में जेड है। तो जेड की क्वांटिटी कितनी है मेरे पास में, दो हज़ार, मार्केट टू की बात कर रहा हूँ मैं, तो क्या है दो हज़ार, अट्ठाईस सौ और तीन हज़ार। और इसका जो प्रॉफिट है, प्रॉफिट क्या होगा इन तीनों ही मार्केट का, एक्स वाई और जेड का, तो आप ढाई रुपये में से अस्सी आप माइनस कर देंगे तो बीस और पॉइंट सत्तर हो गया ये आपका। और यहाँ पर दो अस्सी में दो पचास माइनस कर देंगे तो पॉइंट तीस हो गया, और तीन सत्तर में तीन चालीस माइनस कर देंगे तो जीरो पॉइंट तीस हो गया। अब आप इसको मल्टीप्लाई कर देंगे तो मार्केट टू का क्या आ जाएगा आपका प्रॉफिट, देन मार्केट थ्री का भी प्रॉफिट निकाल लोगे और आप इसको क्या करोगे, आप इसको ऐड कर दोगे। वन थ्री वन थ्री ऑर्डर में आपको लेना है ये, ठीक है, बिल्कुल सही, जैसे मैंने नेक्स्ट क्वेश्चन में करा ना आपका, क्लियर है जी, क्योंकि आप इसको वन थ्री और वन थ्री ऑर्डर में लेंगे, खैर आंसर तो आपका आ जाएगा सेम, लेकिन आपको one three one three order में लेना ताकि आपको वन वन मैट्रिक्स आ जाए आपका सब में, एक एक बार प्रॉफिट आ जाए सबकी, ठीक है। ये थ्री वन और मैंने यहाँ पर वन थ्री ले लिया, बट आप इसको पहले ले लीजिए, इसको बाद में ले लीजिए, बात समझे, क्लियर है। तो आप इसको पहले और इसको बाद में आप ले लीजिए, पहले आप इसको कर लें, दिस वन, इसको आप पहले लिखिए ताकि मैट्रिक्स आपके वन वन बन रहा है ना आपका, तो पहले आप इसको लेंगे तो आपके पास में क्या रहेगा वन इंटू थ्री, और फिर आप इसको लीजिए तो ये क्या रहेगा आपका थ्री इंटू वन, ये सिमिलर भी हो गया और आपका मैट्रिक्स वन वन का मैट्रिक्स भी आपका बन गया। तो वन वन का मैट्रिक्स बनाओ, मल्टीप्लाई करने में रिजल्ट तो सेम रहता है, पर वन वन का मैट्रिक्स ज़्यादा बेटर है, ठीक है। बारह हज़ार नब्बे टोटल प्रॉफिट होगा, बिल्कुल करेक्ट आंसर है, ठीक है। तो टोटल प्रॉफिट कितना रहने वाला है इसका, देखिए अगर ये सब प्रॉफिट ये सब नहीं करेंगे ना हम तो फिर हमारे लिए समस्या है। ये टोटल प्रॉफिट है, ठीक है जी। ऐसे सवाल करेंगे तभी आपको आइडिया मिलेंगे। पेपर में कुछ नया नहीं आएगा, बट बशर्ते शर्त यह कि आपको सारे सवाल करके जाने हैं, तो पेपर में देखते ही आपको हिंट हो जाएगा। अब इससे पहले सोच रहे थे, अब बताया तो हो गया, पेपर में आएगा तो कर लोगे।